नमस्कार मैं दुजेश उपाध्याय संगीर मिर्थ एवन कला पदर्शन भाग मानवी की विद्याशाथा की तरफ से आप सभी का स्वादध करता हूं जितरे भी हमारे संगीर के छात्र हैं उनमें जो तबले के विद्यारती हैं या हम कहें कि संगीर के संपूर्ण विद्यारती जो भी हैं हमारे वो चाहे सनातक स्थर्पे हो चाहे सनातक स्थर्पे हो उनके लिए हम एक बहुत ही महत्पूर्ण विश्य लेकर आए हैं इस पर आ पारखंडे ताल लिपी पद्दती जैसा कि आप जानते हैं कि ताल लिपी पद्दती के बारे में ताल लिपी पद्दती है वो क्या होती है और उसका क्या मेहती है ताल लिपी पद्दती मुख्यत और जो भारती शास्ती संगीत है हमारा उसमें जो हमारी ताल है और उसमें जो बजने वाली हमारी रचनाए है उनको लिपी पद्दती करने के लिए जिस भी एक प्रॉसे एक जो पद्दती बनाई गई है उसको हम ताल लिपी पद्दती कहते भारत में मुख्य रूप से दो ताल लिपी पद्धती का प्रयोखे है एक है आपकी पलुसकर ताल लिपी पद्धती जो पंडिक विष्णू दिगंबर पलुसकर जी के त्वारा बनाई गई थी और दूसरी है भाथखंडे ताल लिपी पद्धती जो पंडिक विष्णू न आपको बताया कि भाधखंडे ताल लिपिपद्धिते जो है वो विष्टू नारायन भाधखंडे जीरवारा बनाई गई थी और जैसे आप जानते हैं कि ताल के विभिन आयाम होते हैं जिसमें मात्रा हैं, ताली है, खाली है, सम है, विभाग है इनको किस प्रकार से दर्शा जाये और किस तरीके से समझा जाये कि कहां पर क्या ची है, कि कहां पर कौन ताली है, कहां पर खाली है, इन सब चीजों की जब जर्वत पड़ी है, उसके लिए भाधखंडे जी ने एक बहुत अठक्वयास किया, उनका नाम जो हमाए संगीत है, भाध़ती शासिए उसमें बड़े आदर खाली है, कि उनका एक बहुत महत्पूर योगदान रहा है, कि उन्होंने ताल ने की पद्धती दी, और जो हमने भी बताया कि इन जितने भी हमारे चिन्द हैं, उनके माध्यों से जो हमारे ताल के विभिन पहलू है, विभिन आयाम हैं, उनको हमें समझने मे सरलता भी होती है, अब जब हम बात कर रहे हैं, ताल के विभिन पहलू होती तो उसमें एक बहुत ही इंपोर्टेंट चीज आती है, उसका नाम है मात्रा, मात्रा जैसा कि हम सभी जानते हैं कि कुछ एक मात्राओं का समू होता है, जिसको हम ताल कहते हैं, और जितनी भी हमा मात्राओं की होती है, जैसे हमने पता है कि तीन ताल हमारी कितनी मात्राओं की होती है, अब एक धहरण के रूप में लेते हैं, तीन ताल, इसमें मात्राओं होती है, सोला, ठीक है, इसमें सोला मात्राओं हैं, और हमारी एक ताल होती है, इसमें होती हैं की बारा मात्राओं अब यह मैं सिर्फ उधारण के रूप में दो आपको ताले बता रहा हूं और जहां मात्रों की बात कर रहे हैं तो अब हमने जैसे एक उधारण के रूप में ले लिया कि आपका तीन ताले तो तीन ताल में जैसे हमने बताया कि 16 मात्रा होती है तो अब जो भात्खंडे जी ने उसको दर्शाने का तरीका बताया है यह सिंपल नंब्रिंग के हिसाब सही है कि जैसे हमने आपको बताया कि हमने लिद दिया तीन ताल दिया दिन दिन दा दा दीन दिन दा दा देना इस पकाज से आप यह देख रहे हैं कि यह सोला मात्रा है तो भारत करने जिए इसको सिंपल मात्राओं को करने के लिए मैंसा कुछ नहीं करना है इसके इसके इंके उपर क्या लिए थे हैं लिए वाइन टू टीज प्रिश्टी और इस तो इस प्रकार से आप देखेंगे कि नंबरिंग जब हम करते हैं तो जब हम कोई ताल लिखते हैं और उसमें हम कहते हैं कि कितनी मात्रा हैं यह आपकी सोला मात्रा है तो यह जो आप देखेंगी किसी भी जो बोल है उसके आप कोई भी वर्ड है कोई बोल है उसके उपर जो भी अंके लिखाय था, उसको हम काउं करें, कितने अंके लिखे गए हैं, तो उससे क्या होगा, जो भी संख्या लिखी गई होगी, उससे बता जाए कि उसमें कितनी मात्रा हैं उसका यह एक इग्जामपल आपको मैंने बता दिया, यह मात्राओं के इससाब से, अब इसके बाद आता है इस पर कि हमारा सम, तो जैसे हमने यह बताया, कि तीन ताल का हम यहाँ पर उधारण ले रहे हैं, तीन ताल में आपकी 16 मात्र, 3 ताल में हमारी 16 मात्र है, यह मात्राओं का हमने बता दिया, कि जो भी हम कोई बोल लिखेंगे या उसके जो जो बोल बजाए जाते हैं वो लिकेंगे और उनके उपपर इतने भी हम संख्या लिकेंगे उसकी मात्रा यह के लाएंगे जूसरा इंप्पर्टन जीज है इसमें जो इसका पहलू है वो है सम्ग आप जबी जानते हैं कि सम्झ का आरथ होता है सम्ख्याथ की हमेशशा प्रधम मात्रा होती है ताल जहां से प्रारंध की जाती है उसको हम सम्ख करते हैं अब जहां हम TH tribal के हम बात करते हैं तो वहाँ के हमने आपको बताया कि यह पहली मात्रा आपके आ गई है इसके उपर संख्या के इसाब से हमने यह लिख दिया और इसमें एक इंपोर्टेंट चीज़ होती है कि इसके जो चिंद का प्रयूग कहाता है वो कहाता है क्रॉस तो कहीं भी आप देखें कि अगर इस तरीके का एक चिंद आपको दिखेगा तो भादखंडे तालिपी की पद्धती के अनुसार इसका आर्थ होता है कि यह ताल का प्रारंब है ताल की पहली मात्रा है और यहाँ पेज का संगीत में संग बहुत ही महत्तभून होता है जैसे कि आप सभी जानते हैं तो हमने इसमें क्या सीखा कि आपका जब हम संग की बात करेंगे तो वहाँ पर किस चिंद का प्रयूक के जाएगा यह तो यह हमेशा आपका पहली मात्रा पर होगा ताल में 16 मात्रा है, 12 मात्रा है, 10 मात्रा है लेकिन जब भी आपकी हमें बात करेंगे कि संग की बात होगी तो यह हमेशा कौन सी उस पर होगा? पहली मात्रा पहली मात्रा किसकी? ताल है संग को हम इस से डिनोट करेंगे और ये हमेशा कौन सी मताव होगा पहली मताव इसके बाद जो हमारा दूसरा जो की जाती है वो है ताली अब जैसे हमने बात करी ताली की ताली जैसे आप जानते हैं कि सम अन्य जितने भी विभाग है उसके उसकी प्रथा मातरा पर जहां पर खाली नहां उसके जहां पर भी ह हम उसको क्या कहेंगे कि हाज से आगात कर हम उसको दर्शाते हैं इस तरीके से उसको हम कहते हैं ताली यह एक बहुत ही महतकून की आप इसको डिनोड कैसे करते हैं इनको हम एक ताल में कितनी कितनी तालिया हैं तिक है जितनी भी तालिया होती है उसके एसाब से हम इसको डिनो जैसे हम तीन ताल का एक्जाम पर लेते हैं या आपके उधारा लेते हैं तीन ताल में एक पांच और तेरा पर ताली होती है ताली का एक मतलब जो हम बता रहे थे कि ताली यानि कि उसका भरा पार्ट है उसका तीन ताल में एक पांच भी तेरा पर हमारी ताली है अब यह को हम डिनोत कैसे कर रहे हैं जैसे हम कहा रहे हैं एक पांच तेरा तो जैसे हमने आपको यह बैदाPOS कि तीन ताल के रूप में अगर पूसको ले रहे हैं हम में लिकाव धा्र्म Clean दिन, दा, दा, दिन, दिन, दा, दा, दिन, दिन, दा, दिन, दिन, दा, दिन, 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 दिन इस प्रकार से हमने यह तीन ताल लिख दी है इसमें हम जैसे मात्राओं पर यह बताया तो एक दो तीन च्यार अच्छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चौगा पंगरा और सोना तो जह हम ताली की बात कर रहे हैं तो भातकंडे जी ने ताली के लिए मात्रा संख्या को हमें दिनोड किया है कि जैसे हमने इसमें यह कहा कि तीन ताल में यह होता है कि कहां कहां पर ताली होती है एक पांच और तेरा मात्रा तो अब एक मात्रा क्या है एक मात्रा है सम तो सम को हम कैसे दिनोड करते हैं हमने बताया इसको हम क्रॉस से दिनोड करते हैं तो यह तो क् तो यहां पर हमारे पास तीन ताली है तो एक पर हो गई और फिर तेरा नंबर यहां पर आ गया तो यहां पर जह हम ताली की बात करते हैं तो ताली में सम को पर एक मान लेते हैं मैं तो रही कुंसी आतली मातरा पर चैसे 2 पाली में पहली हमारी हम हो गही फिर यहां फिर युषके बाद ताली पांसवी मातरा पर तो हमें दूसरी Überpros ताली संख्या देखेंगे दूसरी उसके बाद 13 मात्रा पर हमारे ताली है तो यहां पर हम इसको तीन लग देखेंगे कुल 3 तारिया हुई पहले पे शाम आ गिया दूसरे पे पांश मात्रा पे दूसरी तारिय और तेरा मात्रा पे यहां पे तीसरी अ गे तो ये एक बहुत ही इंपोर्टन चीज है कि आपको और सो कैसे दर्शाना है श्यूंकि बहुत बार जो हमारे विध्यारती होते है वो मात्रा और यहां ताली संक्या में कन्शूज कर जाते हैं तो हमेशा जब भी आप देखेंगे कि जो उपर लिखा होगा किसी भी बोल के वो उसकी टोटल जो आपकी मात्रा है उसको दर्शाएगा जब हम इसकी बात करेंगे तो यहां पर पूल लिखते हैं जब हम बताते हैं कि ताली की बात हम करेंगे तो वहां पार एक प्वार पांच और तेरह पे हमारी तीन तालीया रहे अगया तो यह ताली संख्या दो आ गई और तेरी पर हमारी ताली संख्या तीन आ गई तो यह ताली संख्या के इसको हम लोग रिप्रेसेंट करते हैं यह आप गों के समझेने के लिए हमने पूरा आपको दिखा दी है इसके बार जो यहाँ हमने चीजर दो से एक हिरा आथ कि एसी बडर और यहाँ प्याप और खाली के बारे अजिस्ट उसका हम बारे हो ऑप दाली अब यहीं पर हिंट आपको खाली की बारे है अब जो दूसरी हमारी जो एक महतुकून जो पहलू है उसका वो है खाली खाली से ही जैसे आप समझ पा रहे हैं कि मतलब बोल तो बजेंगे लेकिन उसका क्या है कि वो भरे भोल नहीं होंगे खाली के बोलोंगे तो इसलिए उसको जहां कि मतलब हम ताली जह हम पढंत करते हैं तो संपर भी हम ताली बजाते हैं इस तरह के दिनूर करते हैं धाधिनधिनधा धाधिनधिनधा झीधनधिन जब खाली की बात करते हैं तो हम फाथ को एक तरफ को जुकादेते या एक तरब को उठा के से चुका लिए हम उसको ताली नहीं मारते हैं तो जो परंपराएं हमारी बनी है संगीत में इस बातखंडे ताली बद्धिति के माध्यन से कि परंथ हमारी इस तरह के से होगी उसको कैसे दर्शाया जाएगा तो ये हम बता रहे हैं कि इसमें खाली है अब जैसे हमने जो उधारन लिया है वो तीन ताल का लिया है तीन ताल में हमारी कितनी मात्रा होगी सूला मात्रे होगी अब तीन ताल में खाली कौन सी मात्रा पर आती है नवी मात्रा अब भात्खंडे जी ने क्या कि खाली को दर्शाने के लिए कि पता कैसे लिए खाली आ रिये तो इसको दर्शाने के लिए इन्होंने इस तरीके का एक जो शून निगा चिन होता है इसको इस तरीके पर जाए है कि एक इमपॉर्टेंट है कि इसको थे लिए यह चिल्ट है पर पर है और इसपे चिननेiba colonial परशया उटा यह से था सुअयह उपर कि आवे एक आउगए एड़्ान में इसको कैसे प्रेस्थे करते है शूदने से तो आप हम देखेंगे कि यह नवी मातरा कहा पे यह यहां पर, तो हमने इसके लिए क्या रगा दिया, यह ध्यान देना है कि जब भी हम ताल में इस तरह देखेंगे और हम देखेंगे कि जब यहां जिस भी बोल के नीचे शून ने बना होगा, जीरो बना होगा, उसका मतलब यह है कि वहां पर आपकी खाली है और एक important चीज है कि जिस प्रकार हमने बताया कि तालियां तीन हैं, तो खाली का भी क्या है कि एक भी हो सकती है, किसी ताल में दो भी हो सकती है, किसी ताल में तीन खाली भी हो सकती है जैसे हमने इसमें बताया कि तीन ताल में हमारे पास कितनी खाली है, एक खाली होती है, इसी प्रकार से जह हम एक ताल की बात करेंगे, जिसमें बारा मात्रा होती है, उसमें दो खाली होती है लेकिन जब इसमें तो इंपोर्टेंट है कि जैसे हमने ताली के बारे में आपको बताया कि ताली माना तीन ताल में हमारी एक पांच तेरा पर ताली है तो हम इसको कैसे डिनोड करते थे हमने पहली मातरा पर है तो उसको हम समसे डिनोड कर देंगे और दूसी ताली संख्या को दो से, तीसी ताली संख्या को दो से, तीन से, ये हमारा ताली वाला पार्ट है, ये अलग है, लेकिन अगर खाली अगर होगी, तो खाली को हमेशा किस से दिनोट किया जाएगा, शून निसे, जिजीरो से, अगर खाली एक है, दो है, तीन है, तो वह हमेशा किस से दिनोट करे जाती हैं? आपके शूनने से. ये एक बहुत ही इंपोर्टन चीज है जो आप उनको ध्यान देनी है. कि ताली में हमेशा ताली संख्या के इसाब से संख्या लिख देंगे. लेकिन जब हम खाली की बात करेंगे, वहां पर हमेशा शूनने आएग कि आपकी कितनी खाली है उसको हमेशा करना पड़े और जब ताली की बात करेंगे तो ताली में यह आ जाएगा कि आगर आपको नीचे देखेंगे कि वहां पर कितनी आपको दिख रहा है, तीन नंवर है, ताली संख्या रेखेंगे कि तनी आ रिए हैं? उससे आपको ग्रा प्रकार से कुछ तालों में निश्चित मात्राइं होती हैं उसी प्रकार तालों के निश्चित विभाग भी होते हैं अब ऐसा है कि जब हम विभाग की बात कर रहे हैं और हम तीन ताल का उधारन ले रहे हैं तो इस पर इसमें क्या है कि इसके चार विभाग होते हैं और विभाद को भादकंडेजी ने जो दर्शाया है कि विभाद को किस तरीके दर्शायेंगे उसके लिए एक खड़ी लाइन एक सीधी लाइन ऐसी आप खड़ी जो लाइन होती है वर्टिकल लाइन होती है इसका इस चिंद्न का प्रयोग के लिए यह एक सीधी लाइन ऐसे वर्टिकल लाइन आप देखिए कि और जो हम तीन ताल का उलहरण ले रहे हैं इस पर क्या होता है कि यह ऐसी ताल है कि इसमें हर यह चार-चार मात्रा के इसके विभाग बनते हैं तो आप देखिए हम क्या करेंगे हम इसका प्रयोग कैसे करेंगे इ थार मात्रा एक दो तीन चार उसके बाद जो रीखा होती है उसको ऐसे खीग जाता है फिर उसके बाद एक दो-थीन चार को पिशिक लाइना जाएगा एक दो तीन चार और एक दो तीन चार ये भाग कर देंगे और अंत में अब ये इसकी स्पेस नहीं है तो यहाँ पर हम इसको धा लिख देंगे और इसको यहाँ पर हम फिर ये समय यह आपका इस से जून पर देता है इस तरीके से तीन ताल को दुर्शाय जाता है दा दिन धिन दा धा दिन धिन धा दा थिन तिन ता ता धिन धिन धा तो जब आप Seg खड़ी लाइन शब्दों के बीच में बोलों के बीच में जब आweit होगी तो यह है विभाज यह उपर से जितनी भी आपको देख रहे हैं नंबर्स तो आप लास्ट में देख लिए उससे आपको पतल जाएगा कि उस ताल में कितनी मात्राइं हैं संब के लिए आप को देखना अग आ यहां पर भी ऐसा क्रॉस बनाओगा वह हमीशा क्ली के मात्रा होती है वहीं पर ये क्रॉस बना होगा तो यानि कि ताल का प्रारम है ताल की पहली मात्रवेसम होता है और फिर उसके बाद हमारी ताली की बात आती है उसमें कितनी तालियां है जैसे तीन ताल में एक पांस तेरा पे है तो हम देखेंगे यहां हमारा क्रॉस है तो बन हो गया यह शुनने का चिंदन आपको दिखेगा इसका अर्थ होता है कि यहां पर इसकी खाली है एक इंपॉर्टेंट चीज आपको यह भी बतानी है कि जैसे हम कहते हैं कि सम जो ताल की पहली मात्रा होती हो हम शम होती है ुर वहां ताली होती लेकिन रूपक एक ऐसा थाल है ऊरुपक ताल कि कुछ विद्वानों का मत्य है कि यहां पर जो होती है अब यह हमने देख लिया है पूरा ने आपको युजना का बताते सा हूं यह हमारे रूपक ताल है रूपक ताल में अब हम जैसे हम कोई ताल लिखेंगे तो हम कैसे लिखेंगे मात्रा साथ बिभार अब यह हम इसको छोड़ रहे हैं इसको बताएंगे फिर ताली और एक खाल यह अब हम बता रहे है तो रूपक ताल क्या है ती ती ना भी ना लेकशन दिन तो यह हमने लिख दिये रूपक ताल के जीसे पहले तीन ताल के उध्वाडर के रूप में बता रहे है वैसी आँ इसम魔िंगे कि यह पहली मात्रा यह दूसरी मात्रा यह थी si ख Gesetzentn31 सर्फ मात्र शयां मोरूने क OP हमाली परमपार है कि कि सम्भ हमेशा कहा होता है यहां पर पहलीिमात्र पर आ लेकिन यहां रुपक्ताल में कुछ विद्वानों का यह है कि यह इसको हम खाली से रिप्रेजन करते हैं चीक है इसमें और विभाग कैसे होते हैं इसमें तीन विभाग होते हैं वो कैसे होते हैं तीन दो दो के एक दो तीन विभाग के लिए हमें कैसा है कि आपको एक रेखा के जिनी है फिर उसके बार एक रेखा यहां और यह अंतिम में एक रेखा यहां खीचके फिर से यहां पर हम ती लिख देते हैं और यहां स्कून लगाए यह यानि कि साथ मातरा के बार फिर से यह इसका दुबारा दूसरा आवर्दन जो शुरू होगा वह यहां प आपकी ठीक है आप यहां पर एसे साब से खाली एक ही है इसमें तो यहां खाली कितनी हो गई एक और एक कौन सी मातरा पर है एक और इसके बार एक और दो यह आगया आपका दो टाली है और कौन कौन सी मातरा पर है देखिए गई चो थी और छटी मातर पर जो खाली में देखें चौथी में जो इसलों कोम सी मातरा पर है यह पार बड़र इस तरीके से रूपर ताल को प्रेजंट करते हैं और जहां हम पढ़ंत की बात करेंगे तो हम कैसे पढ़ेंगे ती ती ना धी ना धी ना धी ना ती ती ना धी ना धी ना तो इस प्रकार से हमने आज क्या सिखा भाधखंडे ताल लिपी पद्दती कि ताल को दर्शाने के लिए हमें जो भादखंडे जी ने चिन ने बताए हैं वो क्या-क्या है ये आप समझ लिए दुबारा से एक है मात्रा जो हमेशा ताल के जो बोल है उनके उपड़ लिखी जाएगी जो भी मात्रा होगी उसको हम टोटल उसकी संख्या लिख दें कि डूसरा हमारा है सम जो हमेशा अधिक्तर तालों में पहली मात्रा है ताल का प्रारंताल की पहली मात्रा सम होती है जो ताली भी में होती है और जो इससे ये चिन है फिर है ताली किसी भी ताल में जितनी तालिया होती है सम को मिलाकर उसकी हम जो भी ताली संक्या होगी जैसे तीन ताल का एक्जामपल लिया तो एक पांच और तेरा पर ताली है तीन तालिया और एक पांच और तेरा पर ताली है ये इसको ये होगा और लेकिन इसको जो हम रिप्रेजेंट करेंगे वो कैसे करेंगे पहली माता जो ताली है उसके लिए ये हो गया आपके लिए क्रॉस हो गया ये दूसरी ताली संक्या है तो ताली संख्या के लिए 2 और 3 पी ताली ताली संख्या उसके लिए 3 तो यह आपका चिन्ध हो गया सम ताली और उसके बाद आगया आपका खाली खाली उस ताल में ज्तनी खाली होंगी सब क्या है उनको हम शून जीरो से रिप्रेजंट करते हैं अगर किसी ताल में जैसे मैंने पहले बताया आपको कि अगर खाली ज्यादा है तो वो शून नहीं लिखा जाएगा उसमें ताली की तरह है ताली संख्या नहीं लिखेंगे ऐसे इस तरीके से उसके बाद आता है हमारा विभ और यह हैं उनको हम एक खडी लाइन एक वर्टिकल लाइन से हम रिप्रेजंट करते हैं तो इस तरीके से भात खंडे ताली पी पद्धती में ये सारे जीतने पहलू है daha पढ劾 के जो है में उनको दर्शाने के लिए इस तरीके से बातकंड की ने चिन्न बताये 보세요 जो सब्सक रख सकते हैं और उसमें लिखने से कोई भी जो होगा उसको समझने भी आसानी होगी कि वो किस तरीके से लिखी जा रही है और किस तरीके से में पढ़न्त करने है धन्यवाद जूआ हुआ है रहा किस तरीके से खुपने अज़ किस तरीके से लिखी जह हैं।